राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी कि SCERT की तरफ से एक विज्ञापन जारी किया गया है और ये विज्ञापन दरअसल विज्ञान पहेली प्रतियोगिता परीक्षा के बारे में है। ये परीक्षा हर साल होती है, जैसा कि आपको जानकारी होगी। ये सत्र 2023-24 के बारे में जानकारी लेकर मैं इस वीडियो में आपके सामने हाजिर हूँ। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं zeroperiod. ये सूचना उन लोगों के लिए काम की हो सकती है जो कक्षा नौवीं और दसवीं में पढ़ रहे हैं। तो ऐसे विद्यार्थी जो इस वीडियो को सुन रहे हैं या देख रहे हैं जो कक्षा नौवीं या दसवीं में पढ़ रहे हैं, या ऐसे पेरेंट्स या ऐसे स्टूडेंट्स जिनके कोई फ्रेंड्स क्लास नाइन्थ या टेंथ में अभी स्टडी कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी तरह के बोर्ड की परीक्षा में हो, सभी मान्यता प्राप्त विद्यालय के परीक्षार्थियों या अभ्यर्थियों या विद्यार्थियों के लिए ये सूचना काम की हो सकती है। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि ये विज्ञान पहेली प्रतियोगिता परीक्षा क्या है। छत्तीसगढ़ राज्य में संचालित सभी मान्यता प्राप्त विद्यालय के कक्षा नौवीं और दसवीं में अध्ययनरत विद्यार्थियों में विज्ञान के प्रति रुचि जागृत हो, इसके लिए राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी कि S C E R T, S C E R T दरअसल एन सी ई आर टी की स्टेट यूनिट होती है और ये रायपुर छत्तीसगढ़ की जो इकाई है उसके द्वारा विज्ञान पहेली प्रतियोगिता परीक्षा के लिए निःशुल्क ऑफलाइन आवेदन आमंत्रित किया जाता है। ये जो एप्लीकेशन होगा वो ऑफलाइन होगा और इसके लिए कोई फीस आपको पे नहीं करनी है। इसकी पात्रता क्या है, मतलब कौन इसमें भाग ले सकता है। छत्तीसगढ़ राज्य के सभी मान्यता प्राप्त विद्यालयों के कक्षा नौवीं या दसवीं में अध्ययनरत जो अभी इस साल में है, कक्षा 2023-24 में क्लास नाइन्थ में हो या क्लास टेंथ में हो, जो क्रमशः पूर्व कक्षा आठवीं और नौवीं में क्रमशः 60% मार्क्स के साथ पास किया हो, जिन्होंने इसके पहले की परीक्षाएं कक्षा आठवीं की और नौवीं की, अगर दसवीं में है तो नौवीं की और अगर नौवीं में है तो आठवीं की, 60% मार्क्स के साथ अगर इन्होंने पास किया है तो वो इस परीक्षा में शामिल होने की पात्रता रखते हैं। तो पहले तो आप एलिजिबिलिटी चेक कर लें। अगर आपने लास्ट ईयर के एग्जाम में, ए, 60% मार्क्स लाए हैं तो फिर आप एलिजिबल हैं। अगर आप नाइन्थ में हैं तो आपने एट्थ में ये परसेंटेज लाया होगा और अगर आप टेंथ में हैं तो फिर आपने नाइन्थ में ये परसेंटेज लाया होगा। इसके लिए आपको दस्तावेज क्या लगेंगे, आवश्यक जो दस्तावेज है यानी कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे। अगर आप कक्षा नौवीं में पढ़ रहे हैं तो आपको आठवीं की मार्कशीट लगेगी, दसवीं में पढ़ रहे हैं तो नाइन्थ क्लास की मार्कशीट लगेगी। चयन प्रक्रिया क्या होगी, कैसे हम चयन करेंगे ये समझ लें। हर जिले के निर्धारित परीक्षा केंद्र में प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में ये परीक्षा होगी। जिलेवार सम्मिलित प्रतिभागियों द्वारा प्राप्त मेरिट अंक के आधार पर 20 विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा। हर डिस्ट्रिक्ट से 20, अ, कैंडिडेट्स को चयन किया जाएगा।
अगर टाई अप हो जन्मतिथि एक जैसा की स्थिति में विद्यार्थियों के जन्म दिनांक के आधार पर वरिष्ठतम अभ्यर्थी को मेरिट सूची में सम्मिलित किया जाएगा। दो बच्चे ऐसे हों जिनका मार्क्स एक जैसा हो गया हो तो जिसका डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा होगा, यानी जो ज़्यादा बड़ा होगा, उसको मेरिट सूची में लिया जाएगा। फिर आती है बात प्रोत्साहन राशि की। हर जिले से मेरिट के आधार पर चयनित 20 विद्यार्थियों, मतलब रायपुर जिला है तो रायपुर से 20, दुर्ग है तो दुर्ग से 20, धमतरी है तो धमतरी से 20, गरियाबंद है तो गरियाबंद से 20, इस तरह से टॉप 20 में प्रत्येक को प्रोत्साहन राशि उनके नाम पर संचालित बैंक में जमा किया जाएगा। जो आपकी प्रोत्साहन राशि होगी इस परीक्षा में, उसको आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। अब आप आवेदन कैसे जमा करेंगे ये समझ लीजिए। आवेदन पत्र जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो 8 सितंबर 2023 है। अपने स्कूल में जमा करेंगे, जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं वहां पर आप जमा करेंगे, और डायरेक्ट आप SCERT Raipur को एप्लीकेशन नहीं भेजेंगे, इस बात का ध्यान रखें। एप्लीकेशन आपको स्कूल के थ्रू ही सबमिट करना है, आप स्कूल में सबमिट करेंगे, स्कूल वालों से फॉरवर्ड कर देगा SCERT को। दूसरा इंस्ट्रक्शन प्रिंसिपल्स के लिए है। जो प्रिंसिपल्स को ये एप्लीकेशन मिलेंगे उनको सारे अटैच डॉक्यूमेंट्स के साथ 11 सितंबर 2023 तक अपने ज़िले के निर्धारित परीक्षा केंद्र में जमा करेंगे। हर ज़िले के लिए परीक्षा केंद्र बनाया गया है, उस परीक्षा केंद्र में प्राचार्य को ये जो कैंडिडेट्स का एप्लीकेशन होगा उसको सबमिट करना होगा। 11 सितंबर तक की उसकी लास्ट डेट होगी। उसके बाद नॉमिनल रोल जमा करने की अंतिम तिथि जो है, परीक्षा केंद्र अध्यक्ष को प्राप्त आवेदनों में केंद्र कोड लगाना है। केंद्र कोड एक सूची है उसमें दी गई है केंद्र का कोड। संलग्न प्रपत्र के अनुसार हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी एक्सेल सीडी, ये उनका काम है। दरअसल इसके कैंडिडेट का कोई लेना देना नहीं है, तो मैं इस पार्ट को स्किप कर रहा हूँ। फिर उसके बाद परीक्षा प्रवेश पत्र, आवेदन पत्र जमा किए गए संबंधित परीक्षा केंद्र से प्राप्त किया जाएगा। आपने जिस स्कूल में अपना एप्लीकेशन सबमिट किया है, आपका एडमिट कार्ड भी वहीं से आपको मिलेगा। syllabus की अगर मैं बात करूं तो छत्तीसगढ़ राज्य के सभी मान्यता प्राप्त विश्व मान्यता प्राप्त विद्यालयों के नौवीं और दसवीं के समकक्ष जो क्लास नाइन्थ और टेंथ का syllabus है उसके इक्विवेलेंट फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ये तीनों के 25 25 25 प्रश्न होंगे। कुल 75 प्रश्नों का एक सेट होगा और ये एमसीक्यू बेस्ड होगा। एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन पेपर होगा जिसमें एक से अधिक विकल्प दिए जाएंगे। सही विकल्प को आपको चयन करना होगा और चयन करके आपको उसका उत्तर लिखना होगा।
माध्यम की बात करें तो दोनों तरह के माध्यम होंगे, बाइलैंग्वेज होगा, परीक्षा का माध्यम हिंदी और अंग्रेजी दोनों होगा, ऑब्लिक लिखा हुआ है, आप जिसमें चाहें परीक्षा दे सकते हैं। इसमें पुनर्मूल्यांकन का कोई प्रावधान नहीं है इस परीक्षा में। परीक्षा की जो तिथि है वो 10 दिसंबर 2023 है, रविवार के दिन ये परीक्षा होगी। हर जिले के निर्धारित परीक्षा केंद्र में ये परीक्षा होगी 10 दिसंबर 2023। याद रखें इस डेट को, ये आपका एग्जाम डेट होगा। समय की बात करूं तो समय प्रातः 10 बजे से ग्यारह बजकर तीस मिनट तक, मतलब डेढ़ घंटे की ये परीक्षा होगी, 11 बजे से ले, 10 बजे से लेकर के साढ़े ग्यारह बजे तक। फिर इसका रिजल्ट, रिजल्ट जो है वो SCERT की जो वेबसाइट है S C E R T dot C G dot G O V dot in पर देखे जा सकते हैं। और फिर आवेदन एवं प्रवेश पत्र प्राप्ति का प्रारूप अगर आपको प्राप्त करना है तो उसके लिए भी ये वेबसाइट दिया हुआ है, वहाँ से डाउनलोड कर लें। अगर आपको कोई दिक्कत है तो मैं आपको एक और लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे जब, तो वहाँ से आपको एडमिट कार्ड और ये पीडीएफ जो मैंने आपको जानकारी दी है वो पीडीएफ, ये दोनों आपको मिल जाएंगे। आप दोनों को वहाँ से डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करके उसे ही भर करके आप अपने परीक्षा केंद्र में सबमिट कर सकते हैं। ये परीक्षा केंद्रों की सूची है। दरअसल रायपुर में जे एन पांडे शासकीय उत्कृष्ट हिंदी माध्यम विद्यालय है, यहाँ पर सारे स्कूल्स के जो प्रिंसिपल हैं वो सबमिट करेंगे। इसी तरह से हर स्कू-, हर शहर में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में इसका एक सेंटर बनाया गया है और उन सेंटर्स में जा कर के आपका आवेदन सबमिट किया जाएगा। सीधे नहीं जाएंगे आप, आपके जो प्राचार्य हैं उनके थ्रू ये एप्लीकेशन फॉर्म वहाँ पर सबमिट होगा। ये नॉमिनल रोल किस तरह से बनेगा उसका फॉर्मेट है, स्कूल वालों के लिए है, ये आपके काम का चीज़ नहीं है। तो हमने आपके काम की जितनी जानकारी थी वो बता दी। आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है या उसका प्रारूप क्या होगा, इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर लें। इस पीडीएफ के साथ वो दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर विराम दे रहा हूँ। आगे आपसे नई इन्फॉर्मेशन के साथ फिर बात करेंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।